तो आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कि हमने RSS feed को किस तरह अपनी website के अंदर हम attach करते हैं उसको किस तरह हम use करवाएंगे RSS feed का क्या मतलब होता है कि किसी भी website की किसी भी news को किसी भी latest article को अगर किसी भी website ने allow किया होगा तो ही हम उस चीज को अपनी website पर attach कर सकेंगे तो चलिए हम अपनी वीडियो को start कर दोनों languages को start कर देना है यहाँ पर आने के बाद आप अपने browser में जाके अपनी website को open कर लेंगे यहाँ पर जाके हम अपनी website को open कर लेते हैं यहाँ पर हम पासवर्ट दे देते हैं पासवर्ट देने के बाद यह website हमारे सामने आ चुकी है अब हमने करना क्या है बेसिकली आपने करना क्या है आपने direct plug-in पर जाना है plug-in हम इसका RSS feed का install करेंगे फिर मैं आपको बताऊंगा कि उसका RSS feed का काम क्या होता है हमने यहाँ पर चल जाना है RSS feed आपने just इसको ऐसे लिख देना है ठीक है इसको हम search करेंगे तो मैं आपको बताऊंगा कि हम आपने कौन से वाला plug-in इंस्टाल करना है क्योंकि इसमें काफ सरे plug-ins आ जाएंगे तो हमने करना है यह वाला RSS feed retrieve का इसका मतलब यह है कि हम किसी दूसरी website का data retrieve करके अपनी website के ओपर लेकर आएंगे सबसे पहले तो आपने इसको plug-in को simple-simple install कर लेना है जब यह plugin install हो जाएगा इसको आपने करना है activate के यह install हो चुक है इसको हम कर देते है activate जब यह activate हो जाएगा तो यह आपके सामने show हो जाएगा आपके सामने आपने क्या करना है यह जब इस तरह का आपके समने शो हो जाए RSS feed का तो आपने करना कुछ भी नहीं है आपने simple simple यह code को आपने कर लेना है copy आपने यह कहां पर show करवाना है तो हम basically अपनी news को जो किसी दूसरी website की top की news होंगी दूसरी website की news को अपने home page के ओपर display करवाएंगे तो यहां पर आ जाते हैं यहां पर आने के बाद हम अपने pages पर चले जाते हैं यहां all pages आगए तो हम basically home page में display करवाना चाहरे हैं तो यह हमारा home page है इसको हम करेंगे edit edit करने के बाद हमने क्या करना है उस code को हमने उस code को कहां पर display करवा देना है जैसे मैं यहां पर ठीक है आप यहां पर home page पर आजाएंगे home page पर आने के बाद आपने code को कहां पर display करवाना है यहां पर मतलब यह आपकी home page है home page के हम यहां back पर उस page को मैं यहाँ पर paste कर देता हूँ यह page हो गया, अब आपने क्या करना है यह direct इस तरह display नहीं होगा अब आपने क्या करना है, आपने यहाँ पर आजाना है यहाँ पर आने के बाद Google पे आपने क्या लिखना है click info rss feed url list ठीक है यह आपने search कर लेना है तो आपके पास जब मैं इस website को open करूँगा तो कुछ website allow करती है आपको अपनी news share करना कुछ website allow नहीं करती तो जो website allow करेंगी आप उन्ही website का data ही अपनी website पर लगा सकेंगे ठीक है, यह बात आपने अपने जहन में रख लेनी है यहाँ पर इसके पर click करूँगा इसको ऐसे कर लेना है copy यहाँ पर आने के बाद आपने क्या करना है यह डबल कुमाज से पहले यहाँ पर देख रहे हैं यह slash से पहले आपने यह सारा लिंक को कर देना है खतम और वो जो आपने लिंक किया था copy आपने इसको यहाँ पर paste कर देना है ठीक हो गया, यहां पर जब पेस्ट हो जाएगा, तो फिर मैं आपको बता देता हूँ, आपका वो जो न्यूज है, वो यहां पर शो हो जाएगी, आटम आपके पास कितने होंगे, कि मतलब आपके पास जो न्यूज होंगी, वो कितनी शो होंगी, यहां पर वो दिखारा 10, त आपके पास news कितनी शो हो जाएंगी 10 news और accept क्या इसका क्या मतलब होता है कि 50 आपके सामने वो जो character show होंगे क्या character character mean title वो जो news के title होंगे वो 50 character तक show होंगे जब उसको click करेंगे तो हम host next website click info की website पे चले जाएंगे जाने के बाद हमारे सामने वो चीज़ें show हो जाएंगी उसके बाद read more क्या आप उसको read कर सकते हैं जो आपके सामने news के article show होंगे हम true कर देते हैं credit क्या है ठीक है true कर देते है आपकी जो click info वाला article है वो new tab में open हो जाएगा यहाँ पर thumbnail दिखा रहा है thumbnail का जो size है वो कितना show होगा 200 इसको आप कम ज़्यदा खुच से कर सकते हैं item को भी कम ज़्यदा कर सकते हैं character को भी कम ज़्यदा कर सकते हैं ठीक है उसके बाद cash 12 और इसका मतलब यह है कि जो वो उस website की news होंगी वो आपकी वेबसाइड पर 12 घंटे तक रहेंगी 12 घंटे बाद नियूज क्या हो जाएंग पेज पर जाने के बाद जब हम अपने यहां पर जाके हम देखते हैं कि हमारे पास शोग हो गया यह जो जो आपको आरेसेस फीड आलाओ करें आप उन website के यहां पर शो करवा सकते हैं ठीक है यह उसका टाइटल आगया यह उसकी description आ गई जो हमने कही थी 50 क्रेक्टर रीड म और पर क्लिक किया तो आपके सामने एक न्यू टैब में यह सारा कुछ उपन हो रहा है तो यह पूरा आर्टीकल शो हो जाएगा तो आप इस आर्टीकल को पड़ भी सकते हैं अगर यह आपको वीडियो थोड़ी सी बेच लेगी तो प्लीज लाइक शेर एंड सब्सक्राइब कर दीजेगा